स्टाट महोद भाशा अभिव्यक्ती के आदान प्रदान का एक प्रमुख साधन है इसके माध्यम से न केवल हम अपने व्यक्तित्व की चाप दूसरे पर छोड़ सकते हैं बलकि महान व्यक्तियों के चरित्रों से भी बहुत कुछ प्राप्त कर सकते हैं जीवन के किसी भी शेत्र में भाशा का अपना ही महत्व है भाशा के योगदान के बिना हम एक सम्पूर्ण स्रिष्टी की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं भाशा भाशा किसी भी देश जाती वह संस्कृती की सम्वाहिका होती है भाशा जेत्ना प्रदान करती है भाशा संसकार देती है तथा भाशा के माध्यम से हम किसी देश के ज्यान विज्यान के बारे में सम्पूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं अंतराश्ट्रिय इस्तर पर भी भाशा ही एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा एक देश की गतिविधियों की जानकारियां दूसरे देशों को प्राप्त होती हैं चाहे वे धर्म का शेत्र हो राजनीती का शेत्र हो साहित्य वा संगीत का शेत्र हो अत्वा ज्यान व विज्यान का भाशा के बिना कोई भी राश्ट्र गुंगा होता है बिना भाशा के ज्यान का विस्तार ना हो सकता है और ना ही विज्यान का वहीं देश से विश्व मानचित्र में अपना मस्तक उचाद कर सकता है रखा है भाशा में परम परागत उना महज भरम ही है भावनाओ की जो मौलिक अभिव्यक्ति अपनी राश्ट्र भाशा में में होती है वह विदेशी भाशा में किसी रूप में नहीं हो सकती हम कहें संकोच वश अंदर ही अंदर मस्तिश्क रूपी कम्प्यूटर से भाशाओं का अनुवाद करते हैं तथा मौलिक भावना को छोड़कर अनुवाद के माध्यम से उसे अंग्रेजी में अध्वा अन्नी किसी विदेशी भाशा में अविव्यक्त करते हैं यह मूल अविव्यक्ती का संकोच ही आज आजादी की इतनी लंबी अवदी के बाद भी हमारे लिए सोच वा विवश्टा का कारण बना हुआ है अपनी भाशा आत्म निरभरता वा स्वाभिमान प्रदान करती है यदि हिंदी के प्रति उपेक्षा पूर्ण भावों का चुनोतियों से सामना किया जाए तो आने वाले समय में यह संकोच शब्द हमारे शब्द कोश में फिर नहीं मिलेगा बाग केवल सोच की है कि हम अपने देश्वा देश की भाशा के प्रति कितना मुह रखते हैं यह विचित्र विडम बना है कि घरेलू जीवन में प्रियुक्त हिंदी के लिए न हमें किसी शब्द कोश की आवश्यक्ता पढ़ती है और नहीं किसी विचार विमर्श की टिक्टेशन कंप्लीट चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल आप हो लिएगा दन प्रियुक्त प्रियुक्त